हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब, एकदम बेहतरीन होंगे और बहुत बेहतरीन तरीके से दोस्त आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसी चल रही है भाई आप लोगों की पढ़ाई? बढ़िया चल रही है ना? और मैथ सीख पा रहे हो? और अगर मैथ सीख पा रहे हो तो ये बहुत अच्छी बात है। मैथ को स्किप करना है पेपर में, ये दिमाग में भी मत ले आना। चाहे कितनी ही मुश्किलें हों, चाहे कितनी ही ताकत लगानी पड़ जाए, चाहे कितनी ही कोशिश करनी पड़ जाए, लेकिन हमें हम मैथ को हर हाल में सीखना होगा, क्योंकि मैथ के स्किप करने का मतलब है एग्जाम से बाहर हो जाना, कंपटीशन से बाहर हो जाना। दोस्त सिलेक्शन जो दिलाएगा वो मैथ और रीजनिंग ही दिलाएंगे, ये बात आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। तो मैथ को स्किप करने के बारे में हमें सोचना भी नहीं है। तो सभी दोस्त एक बार जुड़ेंगे, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग। खुशबू त्यागी, प्रतिज्ञा शर्मा, जय पर्वत, अर्चना पाल, प्रीति फोगाट। चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। शुरुआत करते हैं अपने टॉपिक से। आप लोग जानते हैं कि कल हम लोगों ने जो है वो एवरेज स्टार्ट किया था, और अगर मैं एवरेज की बात करता हूं तो शुरू करते हैं लेके मां सरस्वती का नाम। एवरेज की अगर मैं बात करता हूं मेरे साथी, एवरेज की अगर मैं बात करता हूं तो एक ही फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर एवरेज की बात होगी, अगर औसत की बात होगी, तो औसत में केवल एक ही चीज हमें याद रखनी है, कुल संख्याओं का योग कितना होगा, कुल संख्याओं का योग कितना होगा, यानी कि सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कितना होगा, और अपॉन में बेटा कुल संख्या कितनी होंगी, यानी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या होगा। तो अगर ये फॉर्मूला हमारे दिलो दिमाग में है तो हम लोग अच्छे से क्वेश्चन कर पाएंगे। दूसरी बात, मैंने आप लोगों को एक चीज और बताई थी कि अगर एवरेज की गुणा कुल संख्या में कर देते हैं, एवरेज की गुणा कुल संख्या में कर देते हैं तो मेरे दोस्त क्या निकल के आ जाएगा? तो आप कहेंगे कुल संख्याओं का योग निकल के आ जाएगा, यानी कि सम निकल के आ जाएगा। ठीक है भाई, चलिए अगर मैं यहां पे बात करता हूं बेटा कि हमने कुछ कॉन्सेप्ट यहां पे देखे थे कि अगर किसी कॉमन संख्या की, अगर किसी कॉमन संख्या की पूरी पूरे डाटा में मल्टीप्लाई होती है तो वही मल्टीप्लाई अपने आप एवरेज में भी हो जाती है। अगर किसी कॉमन संख्या से हम पूरे डाटा को डिवाइड करते हैं तो उसी संख्या से एवरेज डिवाइड हो जाता है। अगर किसी कॉमन संख्या को हम लोग ऐड कर रहे होते हैं डाटा में तो उसी एवरेज में वही संख्या जो है वो ऐड हो जाती है। यानी जो भी काम हम लोग प्रत्येक संख्या के साथ करेंगे वही काम जो है अपने आप किसके साथ हो जाएगा, एवरेज के साथ हो जाएगा। ये बात आपके समझ में आ गई, बहुत शानदार। अब हम लोग जो है वो क्वेश्चन की तरफ चल रहे थे और कल मैंने कौन सा क्वेश्चन जो है वो आप लोगों को होमवर्क में दिया था, एक बार बताएंगे, एक बार बताएंगे। टेंथ क्वेश्चन जो है वो मैंने आप लोगों को होमवर्क में दिया था। दोस्त क्वेश्चन नंबर टेंथ जो था वो मैंने आप लोगों को होमवर्क में दिया था। ध्यान से सुनेंगे, आराम से क्वेश्चन को पढ़ेंगे। मैंने कहा था कि पहला टाइप जो है वो बेसिक है और बेसिक ही नहीं पूरे चैप्टर का निचोड़ भी आप लोग उसे कह सकते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। क्वेश्चन कहना चाहता है दोस्त, 45 विद्यार्थियों की एक कक्षा में 20 लड़कियां हैं। टोटल कितने विद्यार्थी हैं तो आप कहोगे टोटल 45 विद्यार्थी हैं। अगर उसमें से बात करूं तो लड़कियां कितनी हैं तो आप कहोगे 20 जो हैं वो लड़कियां हैं, जिन्होंने 50 अंकों की एक परीक्षा में औसतन 42 अंक प्राप्त किए। कितने अंक प्राप्त किए? 42 अंक प्राप्त किए हैं। यदि कक्षा का औसत अंक जो है वो 36 है तो लड़कों का औसत अंक क्या हो जाएगा, ये आपसे वो पूछना चाह रहा है। तो मैंने आप लोगों को कल एक एलिगेशन बताया था बेटा कि जब आप लोगों को दो अलग अलग चीजें दी हुई हो और उन्हें मिला के एक चीज दी गई हो तो वहां पे आप लोग अपने दिमाग में एलिगेशन ला सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा। अगर इस क्वेश्चन में मैं देखना चाहूं तो इसमें मैं लिख लेता हूं मेरे साथी बॉयज और गर्ल्स लिख लेता हूं। तो अगर मैं बॉयज का औसत पूछूं तो मुझे नहीं पता है, तो इसे थोड़ी देर के लिए एक्स मान लेते हैं। और अगर गर्ल्स का औसत पूछूं तो ये कितना है तो आप कहेंगे 42 दिया हुआ है। अगर दोनों का मिला के आपसे पूछूं तो आप कहोगे ये तो हमको दिया हुआ है, कितना है, यदि कक्षा का औसत जो है वो 36 दिया हुआ है। तो बेटा यहां क्या आएगी, इन दोनों की मात्रा आएगी, कितने लड़के थे और कितनी लड़कियां हैं। ध्यान से सुनेंगे। अगर मैं यहां से एक चीज पूछूं कि टोटल बॉयज कितने हैं तो आप कहेंगे 20 लड़कियां हैं और टोटल है आप लोगों के 45 विद्यार्थी, तो लड़के कितने हो जाएंगे तो आप कहेंगे लड़के 25 हो जाएंगे। अब ध्यान से मेरी बात सुनना मेरे साथी, यहां से हम लोग रेशो निकाल लेते हैं। पांच पंजे पच्चीस होगा और पांच चौक बीस होगा। क्या ये रेशो आपके सामने आ चुका है? देखना थोड़ा सा ध्यान से।
मैंने क्या बताया था कल आप लोगों को कि ये वाली संख्या हम लोग कैसे निकालते हैं, हमेशा बीच वाली संख्या कैसे निकालते हैं। तो मैंने बताया था कि आप इन दोनों की गुणा कर लेना, पांच की गुणा x में करोगे पांच एक्स हो जाएगा, फिर इन दोनों की गुणा कर लेना मेरे दोस्त, चार दूनी आठ होगा और चार चौक सोलह हो जाएगा। और इन दोनों के योग से अगर आप भाग कर दोगे तो ये बीच वाली संख्या आपके सामने निकल के आ जाएगी। क्या यही चीज मैंने आप लोगों को बताई थी बेटा? नौ जो है वो भाग में दिया हुआ है तो इधर आके गुणा में हो जाएगा। नौ छिक्का चौवन को चार हासिल पांच, नौ तिया सत्ताईस और पांच बत्तीस हो जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक? यहां बेटा एक सौ अड़सठ प्लस का है, इधर आके माइनस का हो जाएगा। तो आप कहेंगे चौदह में से आठ गए छह बचेगा, ग्यारह में से छह गए पांच बचेगा और दो में से एक गया तो एक बचेगा। ठीक है भाई, अगर ये पांच इधर गुणा में है तो इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो आप कह सकते हैं आंसर जो आएगा वो इकतीस पॉइंट दो आएगा। यानी लड़कों का जो औसत रहने वाला है, लड़कों का जो औसत रहने वाला है वो मेरे दोस्त कितना रहने वाला है, तो आप लोगों का जवाब होगा इकतीस पॉइंट दो होगा। ठीक है, कितना हो जाएगा? इकतीस पॉइंट दो। मेरी बात को थोड़ा सा समझना, हम लोगों के दिमाग में कैसे आएगा कि एलिगेशन लगना है, जब दो चीजें हमें अलग अलग दी हुई हों और उन दोनों का मिला के चीजें दी गई हों तो दिमाग में एकदम से आना चाहिए एलिगेशन लगेगा। मैं कह रहा हूं एक क्लास है, उसमें बॉयज का आप लोगों से एवरेज पूछा है, गर्ल्स का एवरेज दिया हुआ है, दोनों का मिला के कक्षा का एवरेज दिया हुआ है, दोनों की संख्या नीचे लिख देंगे। हमेशा बीच वाली संख्या कैसे निकलती है, इसकी गुणा इसमें कर देंगे, इसकी गुणा इसमें करके जोड़ देंगे और इन दोनों के योग से डिवाइड करोगे तो हमेशा ये संख्या निकल के आएगी। तो मेरे दोस्त यहां से क्या निकाल लेंगे, अड़तालीस उनतालीस वाई के एवरेज चालीस है सर। चलिए बहुत आसान सा है बेटा, तीनों को जोड़ के तीन से डिवाइड करके चालीस लिख दो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन समझ में आ चुका है। हाँ, विदाउट एलिगेशन भी हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं तो एलिगेशन की ही तरह हम विदाउट एलिगेशन भी कर रहे होंगे। आप अब संख्या मान लो भाई, लड़कों की संख्या बीस मान लो, लड़कियों की संख्या बीस है, लड़कों की संख्या पच्चीस है, दोनों का रेशो निकाल दो, कंप्लीट का रेशो निकाल दो, कंप्लीट के योग में से इनका योग घटा दोगे तो लड़कों का योग आ जाएगा, लड़कों की संख्या से डिवाइड कर दोगे तो एवरेज आ जाएगा। लेकिन भाई मेरे बड़ा बेहतरीन तरीका है एलिगेशन, बड़ा ही बेहतरीन तरीका। ठीक है, देख रहा हूं मैं सबके कमेंट देख रहा हूं। डेविएशन मेथड की अभी आवश्यकता नहीं है, और डेविएशन मेथड मुझे जहां आवश्यकता पड़ेगी मैं जरूर बताऊंगा। मैं डेविएशन मेथड से इसलिए बचना चाह रहा हूं कि आप लोग ना डेविएशन मेथड को समझने में आप लोगों को बहुत टाइम लगेगा और एग्जाम में आप जो क्वेश्चंस करेंगे वो इससे करेंगे। कितना भी आप लोगों को डेविएशन मेथड सिखा लूं, आप एग्जाम में क्वेश्चन इससे करेंगे। तो जहां मुझे जरूरत होगी कि यहां डेविएशन मेथड आपको बताना ही चाहिए, वहां मैं आप लोगों के सामने डेविएशन मेथड जो है वो लेके आ रहा हूं।
आप टेंशन मत लो किसी भी बात की। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। देखिए भाई, अब देखिए एक क्वेश्चन मैं आपके सामने ऐसा लाया हूं, थोड़ा सा ध्यान से समझना। अभी चीजें टाइप वाइज मैंने अरेंज की हुई हैं, जस्ट इस पीडीएफ के बाद जो है चीजें टाइप वाइज अरेंज है, ठीक है, देखना थोड़ा सा। क्वेश्चन ने कहा है कि एक परिवार के चार सदस्यों की वर्तमान औसत आयु कितनी है, तो आप कहेंगे 27 वर्ष आप लोगों को दी हुई है। कितने परि कितने लोग हैं उस परिवार में, तो आप कहेंगे चार सदस्यों की वर्तमान औसत आयु 27 वर्ष है। तो उन चारों का योग कितना हो जाएगा? अगर मैं बेटा पूछूं कि उन चारों का योग कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे जी औसत में संख्या की गुणा कर दो। औसत कितना है? 27 है। कितने लोग हैं? चार लोग हैं। तो क्या उन चारों का जो योग आएगा वो 108 वर्ष आएगा? बहुत शानदार। जब उनका एक रिश्तेदार उनके साथ आ जाता है, पहले से ही चार लोग मौजूद थे, पहले से ही चार लोग मौजूद थे, एक रिश्तेदार और आ चुका है, तो अब क्या पांच लोग हो गए हैं? तो औसत तीन वर्ष बढ़ जाता है। पहले औसत 27 था, अब औसत जो है वो 30 हो चुका है। तो औसत में अगर संख्या की गुणा कर देंगे तो क्या अब का योग निकल के आ जाएगा? तीस पंजे डेढ़ सौ आ जाएगा। यानी जो पहले परिवार था उसकी सबकी उम्र जोड़ के 108 बैठ रही थी, अब उस नए रिश्तेदार की आने की वजह से योग जो है वो डेढ़ सौ बैठ गया है। तो मुझे ये बताओ वो रिश्तेदार जो होगा वो कितने किलो का होगा? तो आप कहेंगे अब वाले योग में से पहले वाला योग घटा दोगे तो रिश्तेदार जो आ जाएगा वो बयालीस किलो का आ जाएगा। कितने किलो का आएगा दोस्त? तो आप लोग कहेंगे रिश्तेदार जो है वो बयालीस किलो का आ जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए मेरे साथी क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। हाँ, डेविएशन मेथड होता क्या है बेटा, जब हम एक एवरेज मान लेते हैं उससे देखते हैं कि उससे कम है तो माइनस में चीजें लेंगे, उससे ज्यादा है तो प्लस में चीजें लेंगे, और उस तरीके से हम लोग एवरेज निकाल रहे होते हैं। तो एवरेज निकालने का ही एक मेथड होता है डेविएशन मेथड, तो उस पर भी डिस्कस करेंगे, दो चार क्वेश्चन आएंगे, मैं उस पर जरूर बात करूंगा। ठीक है, थोड़ा सा वेट कर लो मेरे साथी। यहां देखिए ए बी और सी इकतालीस बयालीस किलो का है, अच्छा वर्ष दे रखा है, अच्छा किलो दे रखा है, आयु दे रखी है बेटा, किलो का का है, किलो का का है, आयु जो होती है वो किलो में थोड़ी ना होती है। वाह वाह मेरे शेर। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे भाई क्या है। सीएचएसएल 30 मई 2022 में आप लोगों से साथी पूछा गया है कि ए बी और सी का औसत भार जो है, बेटा तीनों का योग बता दो मुझे, तीनों का योग कितना होगा। अगर तीनों का औसत जो है वो पैंसठ दिया हुआ है तो तीन की कर दूंगा तो तीनों का योग आ जाएगा आपके सामने। क्या तीनों को जोड़ के दोस्त एक किलो बैठ रहा है। उसने कहा ए और बी का औसत भार, ए और बी का औसत भार, औसत भार कितना दिया है, बासठ दिया है। तो बेटा इसमें दो का औसत बासठ है तो औसत में संख्या की गुणा कर देंगे तो योग आ जाएगा। आगे बढ़िए, बी और सी का औसत भार जो दिया हुआ है, बी और सी का औसत भार जो दिया है छियासठ औसत दिया है, दो की गुणा कर देंगे तो छह दूनी बारह को दो, क्या योग निकल के आ जाएगा 132, हाँ या ना। तो बी का भार कितना है वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है, बी का भार पूछ रहा है वो ये कि कितना होगा। ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, बी का भार कैसे निकालेंगे। जब मैं ए प्लस बी की वैल्यू यहां रखूंगा, 124 यहां रख देता हूं, रख दिया क्या मैंने, 124 प्लस है इधर आके माइनस होगा, तो एक में से 124 जाएंगे तो आप कहेंगे 9 में से 2 गया, क्या इकहत्तर किलो का आ जाएगा। ये जो सी होगा ये इकहत्तर किलो का होगा। अब यहां देखिए दोनों को जोड़ के 132 किलो आ रहा है। सी की वैल्यू इकहत्तर किलो आप यहां पुट कर दीजिए। अगर ये प्लस का इकहत्तर किलो है तो इधर आके माइनस का इकहत्तर किलो हो जाएगा, तो आप कह सकते हैं कि इकसठ किलो का जो होगा वो बी होगा। और उसने बी की ही आपसे वेट पूछा है कि बी का वेट कितना होगा, तो आप लोग कह देंगे बी का वेट जो होगा वो इकसठ किलो हो जाएगा। बी का वेट कितना हो जाएगा दोस्तों, आप लोग कहेंगे बी का वेट जो है वो इकसठ किलो हो जाएगा। ठीक है भाई, आसान सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर तेरह ध्यान से सुनेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कहना चाह रहा है, जल्दी से फटाक से बताइए मुझे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। अगर तीनों का औसत पैंसठ दिया है तो औसत में अगर संख्या की गुणा कर देते हैं, तीन लोग हैं, संख्या की गुणा कर देंगे तो योग आ जाएगा, आएगा यानी पांच तिया पंद्रह को पांच हासिल एक, छह तिया अट्ठारह और एक उन्नीस आ जाएगा, यानी तीनों को जोड़ के जो है वो एक सौ पिचानवे है। ठीक है भाई, अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझना। उसने दो का औसत जो है वो बासठ दिया है, औसत में संख्या की गुणा करो, दो संख्याएं, दो की गुणा करी तो 124 आ गया। बी और सी का औसत छियासठ दिया है, संख्या की गुणा करी तो 132 आ गया। अगर इन दोनों को जोड़ के 124 है तो ये प्लस का उधर आके माइनस का हो जाएगा, एक सौ पचानवे में से 124 जाएगा तो सी की वैल्यू इकहत्तर आ जाएगी। उस सी की वैल्यू को यहां पुट कर देंगे, ये प्लस का उधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो 132 में से इकहत्तर जाएगा तो बी की वैल्यू जो है वो इकसठ निकल के आ जाएगी। Option number D is the correct answer. 124 कहां गया भाई, 124 कहां गया, घटा नहीं दिया, ये प्लस का 124 है, उधर जाके माइनस का 124 हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब।
क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे साथी, एक कक्षा में 18 लड़कों का औसत वजन जो है वो 45 किलो है। यानी एक कक्षा में लड़के कितने हैं तो आप कहेंगे 18 लड़के हैं, उनका औसत वजन कितना दे रखा है, 45 किलो आप लोगों को दिया हुआ है। और शेष 8 लड़कों का, जो बचे कुचे 8 लड़के हैं, उनका औसत वजन कितना है, 48.75 दिया हुआ है। अब देखिए मेरी बात का समझिए, ईयर थोड़ी है भाई, वजन दिया हुआ है और वजन वर्ष में थोड़ी ना होता है। कक्षा के सभी लड़कों का औसत वजन ज्ञात कीजिए। क्या आप लोगों को एलिगेशन वाली फील आ रही है? एक तरफ आप लोगों को कुछ लड़के दिए हुए हैं, एक तरफ आप लोगों को कुछ लड़के दिए हुए हैं, दोनों को मिला के एक पूरी कक्षा बनी हुई है। तो क्या आप लोग कह सकते हैं कि एलिगेशन लगेगा? तो क्वेश्चन खत्म हो गया मेरे दोस्त। अगर मैं यहां पे पूछूं कि शुरुआत के लड़के का औसत वजन कितना था, 45 किलो था। बाद वाले बच्चों का औसत वजन, 8 लड़कों का औसत वजन कितना है, 48.75 है। अच्छा, मैं शुरुआत वाले लड़के की बात करूं, शुरुआत वाले लड़के 18 लड़के हैं और बाद वाले लड़के कितने हैं, 8 लड़के हैं। तो क्या इन दोनों को मिला के पूरी क्लास का औसत आपसे पूछा है? क्या इन दोनों को मिला के पूरी क्लास का औसत आपसे पूछा है? बस क्वेश्चन को यहां से सॉल्व कर दो मेरे साथी। देखेंगे एक बार, अगर मैं यहां से देखूं तो 45 के 18 में देखो, पहले रेशो निकाल लो, 2 नाम 18 होगा, 2 चौक 8 हो जाएगा, ठीक है। तो 9 की गुणा 9 पंजे 45 को 5 हासिल 4, 9 चौक 36 और 4 40 हो जाएगा। फिर 4 की गुणा यहां 5 चौक 20 को 0 हासिल लगे 2, 7 चौक 28 0 हासिल लगे 3, 8 चौक 32 और 3 35 को 5 हासिल लगे 3, 4 चौक 16 और 3 19 हो जाएगा। तो क्या ये जुड़ के 195 आ जाएगा? भाई इसकी गुणा इसमें करोगे तो 405 आ गया और इसकी गुणा इसमें करोगे तो 195 आ गया, और इन दोनों को इन दोनों के योग से डिवाइड कर दोगे तो आपके सामने ये संख्या आ जाएगी, आएगी या नहीं? तो 405 और 195, 195 और 5 200, 400 700 हो जाएगा, और 700 को 13 से डिवाइड कर दो तो आप कहेंगे 13 पंजे 65 होते हैं, होते हैं या नहीं? 400 500 अच्छा 600 आएगा, 600 आ जाएगा मेरे दोस्त, 600 बटे 13 हो जाएगा, और 13 चौका 52 होते हैं, 52 कितना बचेगा, 8 बचेगा, 80, 13 छिंग अठहत्तर 2 बचेगा, 13 एकम 13 7 बचेगा, 13 पंजे 65 होगा। तो आंसर कितना आ जाएगा, 46.15 आ जाएगा। बस आप लोगों को एक चीज दिलो दिमाग में सेट कर लेनी है कि जब भी दो चीजें अलग अलग दी हुई हों, या तो उनको मिला के मात्रा आपसे पूछी जाए या फिर बीच की मात्रा देके इनमें से एक आपसे पूछी जाए, तो एलिगेशन आप लोग लगा रहे होंगे। ठीक है भाई, यहां तक चीजें समझ में आई, बहुत शानदार, बहुत शानदार, लाजवाब। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं।
हाँ, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। ये बच्चे आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सीएचएसएल 31 मई 2022 में आप लोगों से पूछा है, ठीक है। हाँ देखिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। चार सदस्यों के परिवार का औसत वजन जो है वो 45 किलो है। चार सदस्यों के परिवार का औसत वजन 45 किलो है। तो बेटा चार की गुणा कर देंगे तो योग आ जाएगा, यानी चारों को जोड़ के जो है वो 180 किलो वजन बैठ रहा है, ठीक है। दादा और दादा दादा और दादी परिवार से मिलने आते हैं। दादा और दादी परिवार से मिलने आए तो अब छह लोग हो गए, पहले ही चार थे, दो लोग और बढ़ गए। अब परिवार के छह सदस्यों का औसत वजन जो है वो 48 किलो है। मेरे दोस्त अब योग कितना हो गया होगा, आठ छह अड़तालीस को आठ हासिल लगे चार, छह चौक चौबीस और चार अट्ठाईस हो जाएगा। यानी कि जब चार सदस्य थे तो वजन बैठ रहा था 180 किलो, अब वो छह व्यक्ति हैं तो अब वजन बैठ रहा है 288। यानी इन दोनों व्यक्तियों के आने से वजन कितना बढ़ा, तो आप कहेंगे आठ में से जीरो गए आठ बढ़ा, आठ में से आठ गए जीरो बढ़ा, दो में से एक गया एक बढ़ा। यानी वो जो दादा दादी आए हैं उनका जो वजन है वो 108 किलो है। दादा दादी जो आए हैं उनका जो वजन है वो मेरे दोस्त 108 किलो है। तो उसने कहा दादा दादी का औसत पूछना चाह रहा है, तो अगर उन दोनों के योग को संख्या से डिवाइड कर दोगे तो क्या औसत निकल के आ जाएगा। भाई औसत कैसे निकालते हैं, योग बटे संख्या। तो योग तो उन दोनों का 108 बैठ रहा है और संख्या कितनी है, दो लोग हैं, दादा हैं दादी हैं, दो लोग हैं, और दो से डिवाइड कर देंगे तो मेरे दोस्त चौवन आ जाएगा। ये बात समझ में आ गई क्या, बताइए, ये बात समझ में आ गई? बहुत शानदार, बहुत शानदार, ठीक है ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, जन्मदिन की हार्दिक बधाई। भगवान हमेशा आपको खुश रखे, तरक्की दे, सफलता दे, सपने पूरे करे, ठीक है। चलिए <laughs> कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बंदर वाला क्वेश्चन ही करके सिलेक्शन लेंगे, बस उन्हें परसों से एक ही चीज लगी पड़ी है जी, <laughs> बंदर वाला, बंदर वाला छलांग वाला। भाई मैं करा दूंगा बंदर वाला छलांग वाला। मैंने आपसे ये भी कहा है कि दो तीन दिन वो क्लास लूंगा जो जो मैं छोड़ के आया हूं, जो जो चीजें मैं छोड़ के आया हूं वो क्लास ले लूंगा। पर आप ना, आप वो चीज बार बार रिपीट करते रहेंगे। आप ये सोच रहे हैं पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन बंदर वाले आने वाले हैं और आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा पंद्रह के पंद्रह बंदर वाले क्वेश्चन करने से। <laughs> भाई मैं बताऊंगा क्यों, अगर मुझे नहीं कराना होता तो मैं बताऊंगा क्यों आपसे कि मैं बंदर वाले छोड़ के चल रहा हूं, ठीक है। चलिए।
हीरे वाले भी मुझे याद है, हीरे वाले भी मुझे याद है, ठीक है। हाँ, पच्चीस संख्याओं का औसत जो है वो तेरह है। बेटा देखो, अगर कोई बच्चा डेविएशन मेथड से कर रहा है और उसने पहले डेविएशन मेथड सीख रखा है तो दोस्त वेल एंड गुड है, ठीक है, अच्छा है, डेविएशन मेथड सीख पा रहा है तो। लेकिन अब अगर आप ये चाहते हो कि मैं डेविएशन मेथड सिखाऊं तो दोस्त वो चीजें ना मतलब आप लोगों को कंफ्यूज कर देंगे, है ना, आपको कंफ्यूज कर देंगे, इसलिए मैं डेविएशन मेथड से थोड़ा सा बचना चाह रहा हूं। तो आप लोग दिक्कत मत लो, ये मेथड भी हमारा बेस्ट मेथड है और इससे आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर आने जो है, गलत आने के चांसेस जो है वो बहुत कम है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन ये कहना कितना चाह रहा है, मतलब क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। पच्चीस संख्याओं का औसत जो है वो तेरह दिया हुआ है। पच्चीस संख्याओं का औसत कितना है, तेरह है। तो भाई हमें औसत से मतलब नहीं है, हमें तो योग बताओ। तो पच्चीस तिया पिछहत्तर को पांच हासिल सात, पच्चीस एकम पच्चीस और सात बत्तीस हो जाएगा, तीन सौ पच्चीस हो गया। यदि पहली तेरह संख्याओं का औसत जो है वो साढ़े ग्यारह है, पहली तेरह संख्याओं का औसत जो है वो साढ़े ग्यारह है, तो योग निकालिए मेरे दोस्त, तेरह पंजे पैंसठ को पांच हासिल लगे छह, तेरह पंजे पैंसठ को पांच हासिल लगे छह, तेरह एकम तेरह और छह उन्नीस को नौ हासिल एक, तेरह एकम तेरह और एक चौदह हो जाएगा। क्या एक सौ उनचास पॉइंट पांच आएगा। अंतिम तेरह संख्याओं का औसत जो है वो साढ़े चौदह है, अंतिम तेरह संख्याओं का औसत जो है वो साढ़े चौदह है, साढ़े चौदह बैठ रहा है। तो तेरह पंजे पैंसठ को पांच हासिल छह, तेरह चौका बावन और छह अट्ठावन को आठ हासिल पांच, तेरह एकम तेरह और पांच अट्ठारह हो जाएगा। हो गया नहीं? अब एक चीज आप लोग समझिए कि यहां तेरह और तेरह संख्याओं को जोड़ के टोटल कितनी संख्या बैठ रही है, तो आप कहेंगे छब्बीस बैठ रही है। और छब्बीस का योग कितना रहेगा, पांच पांच दस को जीरो हासिल एक, नौ नौ अठारह को आठ हासिल एक, चार और एक पांच, आठ पांच तेरह हो जाएगा, तेरह को तीन हासिल एक और एक और एक दो और एक तीन हो जाएगा। क्या इन छब्बीस संख्याओं को जोड़ के तीन सौ अड़तीस बैठ रहा है? क्या इन छब्बीस संख्याओं को जोड़ के तीन सौ अड़तीस बैठ रहा है? अगर छब्बीस संख्याओं में से पच्चीस संख्याओं का योग मैं घटा दूं, तीन सौ अड़तीस में से तीन सौ पच्चीस में घटा दूं, तो मेरे दोस्त आप कहेंगे तेरह आ जाए। अब मुझे ये बता दो ये तेरह क्या निकल के आया है। अब मुझे ये बता दो ये तेरह क्या निकल के आया। क्वेश्चन में बिना देखे कि क्वेश्चन ने पूछा क्या है, थोड़ा सा सोच के मुझे ये बता दो, ये जो आपने 26 संख्याओं में से 25 संख्याओं को घटा के और तेरह आपने लिखा है, ये निकल के क्या आया है? तो आप ये कहेंगे कि भाई साहब आपके पास है टोटल 25 संख्याएं, आपने शुरू से तेरह संख्या गिन ली और पीछे से तेरह संख्या गिन ली, यानी वो जो तेरहवीं संख्या है ना, आपने उसे दो बार काउंट कर लिया है।
पहली तेरह पीछे की तेरह, इसका मतलब आपने तेरह को दो बार काउंट कर लिया है, और तेरह को अगर आपने दो बार काउंट कर लिया है तो योग आपका फालतू आया होगा। कितना फालतू आया होगा? वो तेरह ही फालतू आया होगा। इसका मतलब यह है तेरहवीं संख्या जो होगी वो तेरह ही होगी। तो उसने पूछा है मध्य संख्या पूछा है, ठीक बीच वाली संख्या ही तेरहवीं संख्या होगी। बारह इधर बारह इधर, चौबीस हो गए और बीच वाली संख्या पच्चीसवीं संख्या हो जाएगी। तो मध्य की संख्या पूछ ले या तेरहवीं संख्या पूछ ले, दोनों बातों का मतलब एक ही है। आंसर जो आएगा वो तेरह आएगा। आंसर जो आएगा मेरे दोस्त वो तेरह आएगा। ये बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को, बहुत अच्छे तरीके से आ गई होगी, ठीक है। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि जब भी आप लोगों को टोटल जितनी संख्याएं दी हुई हैं अगर उसमें एक जोड़ के आप आधा कर दोगे तो वो आपके सामने ठीक बीच वाली संख्या आ जाएगी। और ठीक बीच वाली संख्या क्या होती है बेटा, पच्चीस में तेरहवीं जो होगी वो ठीक बीच वाली संख्या होगी, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन आप लोगों से बन गया है, बहुत शानदार तरीके से आपने कर लिया है मेरे दोस्त। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं मेरे दोस्त। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 16 क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, जल्दी से बताइए क्या होगा। डेविएशन मेथड से सुन लो भाई, डेविएशन मेथड से अगर आप करना ही चाह रहे हो। अच्छा, इन सभी संख्याओं का औसत कितना दिया है, तो आप कहेंगे तेरह दिया है। पहली तेरह संख्याओं का औसत कितना है, साढ़े ग्यारह दिया है। कितना औसत कम है, तो आप कहेंगे डेढ़ कम है। डेढ़ कम है तो माइनस में डेढ़ लिख दो। औसत डेढ़ कम है तो योग कितना हो जाएगा, तो तेरह की गुणा कर दो, क्योंकि तेरह संख्याओं की बात चल रही है। तो तेरह पंजे पैंसठ को पांच हासिल लगे छह, तेरह एकम तेरह और छह उन्नीस हो जाएगा, यानी साढ़े उन्नीस कम है, ठीक है भैया। बाद की तेरह संख्याओं का औसत साढ़े चौदह दिया है, तो कितना फालतू दिया है, डेढ़ फालतू दिया है, तो डेढ़ फालतू दिया है औसत से, तो उन तेरह संख्याओं का डेढ़ निकाल दो, तो ये प्लस का साढ़े उन्नीस आएगा। इसका मतलब माइनस के साढ़े उन्नीस से प्लस का साढ़े उन्नीस कट जाएगा, तो जितना पहले औसत था उतनी ही हर एक संख्या होगी। उसने मध्य वाली संख्या पूछी है तो मध्य वाली संख्या भी तेरह ही हो जाएगी। अगर ये माइनस, जैसे मान लो मान लो यहां जो है वो बीस आ रहा होता, माइनस में बीस आ रहा होता और यहां सॉल्व करके जो है प्लस का उन्नीस आ रहा होता, तो क्या ये एक जो है वो कम हो जाता, एक माइनस में आ जाता। जब दोनों को जोड़ते एक माइनस में आता तो औसत में से एक घटाना होता, फिर हम लोग बारह लिख रहे होते, फिर हम लोग बारह लिख रहे होते, ठीक है भाई। तो जो डेविएशन मेथड्स जिन्होंने पहले सीख रखा है माइक देख तो लिया, जिन्होंने डेविएशन मेथड सीख रखा है भाई मैंने उनको बता दिया है, लेकिन मेरे दोस्त मत जाना, अभी मत जाना, है ना, मत जाना, थोड़ा सा उलझ जाओगे। आसान सा आ गया तो डेविएशन से निकाल के ले जाओगे, लेकिन अगर थोड़ा सा उल्टा सीधा घुमा दिया लैंग्वेज में तो आप उलझ जाओगे, है ना। बस मैं ये कहना चाह रहा हूं, इससे कर लो, फटाक से आंसर आ जाएगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन मैं जरूर मानता हूं, एक दो स्टेप फालतू लगेंगे, लेकिन क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा, कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी? बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि 16 संख्याओं का औसत जो है वो 23 है। थोड़ा सा तेजी से करेंगे। 16 संख्याओं का औसत जो है वो 23 है, तो योग कितना हो जाएगा? 16 तीन अड़तालीस को 8 हासिल लगे 4, 16 दूनी 32, 32 और 4 36 हो जाएगा। बहुत शानदार। पहली सात संख्याओं का औसत जो है वो 21 दिया हुआ है, तो 21 सत्ते कितने होते हैं? एक होते हैं, योग ये आ जाएगा। अंतिम आठ संख्याओं का योग कितना दिया हुआ है बेटा? 24 दिया हुआ है, और 24 अट्ठे कितने होते हैं? आठ चौक बत्तीस को दो हासिल लगे तीन, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस हो जाएगा। अच्छा ये बताइए, जब इन दोनों संख्याओं को आपने जोड़ा होगा तो ये टोटल 15 संख्याएं बनी होंगी। 15 संख्याओं का योग कितना आया होगा? तो आपने कहा होगा तीन सौ उनतालीस आया होगा। तो अगर टोटल 16 संख्याओं में से 15 संख्याओं का योग मैं घटा देता हूं तो मेरे पास एक संख्या बच जाएगी इनमें से। तो 18 में से 9 गया तो 9 बचेगा, 5 में से 3 गया तो 2 बचेगा। वो जो संख्या बची है वो 29 आ जाएगी। लेकिन दोस्त मुझे ये बताइए संख्या कौन सी बची है? टोटल 16 संख्याएं थी, शुरू की 7 संख्या गिन ली और पीछे से 8 संख्या गिन ली, यानी आठवीं संख्या बची होगी। शुरू की 7 ही तो गिनी है और पीछे से 8 गिनी है, यानी आठवीं संख्या को इन्होंने काउंट नहीं किया है, उसको काउंट नहीं किया है तभी तो कम आया है। इसका मतलब जो आठवीं संख्या होगी वो मेरे दोस्त 29 हो जाएगी। और उसने पूछा भी क्या है? उसने पूछा भी यह है कि आठवीं संख्या ज्ञात कीजिए, तो सवाल का जवाब जो है वो 29 हो जाएगा। ठीक है, शुरुआत में 7 गिन चुका हूं, 7 गिन चुका हूं तो 7 के जस्ट बाद वाली को मैंने नहीं गिना होगा। ठीक है, चलिए बहुत शानदार क्वेश्चन नंबर 17। ठीक है, पहले ये बताओ क्या इस क्वेश्चन को कर लोगे? बस एच डब्ल्यू के लिए मुझे बताना कि 25 संख्याओं का औसत 18 दिया हुआ है, इनमें से पहली 12 संख्याओं का औसत 14 है, इनमें से अंतिम 12 संख्याओं का औसत 17 है। जब पहली 12 का दे दिया तो 13वीं संख्या वो पूछ रहा होगा, उसको काउंट नहीं किया गया होगा, उसने 13वीं ही पूछी है। तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसा पिछला क्वेश्चन कराया था दोस्त। एच डब्ल्यू में मैं आप लोगों को दे देता हूं, कॉपी के एक कोने में लिख देना क्वेश्चन नंबर 17 का जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में देना है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह का जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में देना है। याद रखना, अगर मैथ को स्किप कर दिया, मैथ को छोड़ दिया तो सिलेक्शन आपको छोड़ देगा। मैं समय समय पर याद दिला रहा हूं कि बिल्कुल भी हल्के में मत लेना, ये पंद्रह नंबर जो है बहुत कुछ डिसाइड करके जाएंगे। अगर मैथ को छोड़ दिया तो दोस्त सिलेक्शन आपको छोड़ देगा, इस बात का विशेष ध्यान रखना। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है, क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त कि एक कक्षा में 26 लड़के हैं, 24 लड़कियां हैं। लड़कों की संख्या 26 है, लड़कियों की संख्या 24 है। गणित के शिक्षक ने एक परीक्षा ली, भैया गणित का शिक्षक परीक्षा ले रहा है, और पाया कि पूरी कक्षा का औसत अंक पिचासी है। लड़के लड़की का मिला के औसत अंक पिचासी दिया हुआ है, लड़कों का औसत अंक बयासी था, तो लड़कियों का औसत अंक कितना है? लड़कियों का औसत अंक कितना है? तो लगा दो एलिगेशन। भैया बॉयज और गर्ल्स आप लोगों को दिए हुए हैं। बॉयज का औसत कितना? पूरी क्लास का औसत पिचासी है, लड़कों का औसत बयासी है, लड़कियों का औसत नहीं पता है, पूरी क्लास का औसत पिचासी है। शानदार। यहां देखिए थोड़ा सा ध्यान से मेरे दोस्त, आप ये जानते हैं कि अब देखिए उसने क्या कहा है, दोनों की संख्या लिख लीजिए। लड़के कितने हैं? 26 लड़के हैं, और लड़कियां कितनी हैं? 24 हैं। मेरे दोस्त रेशो निकालिए, दो से काटिए तेरह बार, दो से काटिए बारह बार। बिना आवाज करे आप लोगों को आंसर देना है। ध्यान से समझिए, तेरह दूनी छब्बीस को छह हासिल लगे दो, तेरह अट्ठे एक सौ चार और दो एक सौ छह हो जाएंगे, ठीक है। प्लस का बारह की गुणा एक्स में तो योग आ गया है, इन दोनों के योग से डिवाइड कर दीजिए, पच्चीस से डिवाइड कर दीजिए, तो आपके सामने बीच वाली संख्या आ जाएगी, और बीच वाली संख्या कितनी है? पिचासी है। यहां से पच्चीस हटाइए, यहां पच्चीस लिखिए मेरे दोस्त, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस को पांच हासिल लगे बारह, पच्चीस अट्ठे दो सौ और बारह दो सौ बारह हो जाएंगे। यहां से एक हजार छियासठ उठाइए, यहां एक हजार छियासठ लिखिए, पंद्रह में से छह गए तो नौ बचा बेटा, प्लस है इधर आके माइनस होगा, पंद्रह में से छह गया नौ बचा, ग्यारह में से छह गया पांच बचा, यहां जीरो बच जाएगा, एक हजार उनसठ हो जाएगा। बारह गुणा में है, इधर आके भाग में कर दीजिए, तो आप कहेंगे बारह अट्ठे छियानवे होते हैं, होते हैं या नहीं? नौ बचेंगे निन्यानवे, बारह अट्ठे छियानवे होंगे, तीन बचेगा, बारह दूनी चौबीस होंगे, बारह पंजे साठ। भाई साहब कमाल कर दिया, गणित की परीक्षा और लड़कियों का औसत अट्ठासी पॉइंट दो पांच, भाई साहब बनाने वाले ने भी क्वेश्चन उल्टा कर दिया।
बनाने वाले ने भी क्वेश्चन उल्टा कर दिया है। गणित की परीक्षा हो और लड़कों का औसत बयासी और लड़कियों का औसत अट्ठासी पॉइंट दो पांच, यकीन नहीं है। ठीक है भाई, चलिए और कोई यहाँ <laughs> और कोई यहाँ परीक्षा होती, मान लो जीके पीके की कोई परीक्षा होती, जीएस की कोई परीक्षा होती तो मैं मान सकता था, लेकिन भाई साहब ये जो लिखा हुआ है ना, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा, इससे और लड़कियों का छत्तीस का आंकड़ा। चलिए सभी की बात नहीं कर रहा है, मजाक की बात थी। आज के टाइम में लड़कियों का काफी मजबूत मैथ है, ये बात कहनी पड़ेगी, है ना, मजबूरी में कहनी पड़ेगी। <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखियो कहाँ आया ये छुटकू सा क्वेश्चन जो है वो कहाँ आया है। हाँ कुछ बच्चे कह रहे हैं जैसे मैथ में आर्यभट्टी हो, ये कह रहे हैं जी ये तो गृह विज्ञान में तेज होती हैं, जैसे ये जो है ये आर्यभट्टी बैठे हुए हैं मैथ के, है ना। <laughs> चलिए हाँ लड़कियां कम नहीं है भाई, किसी भी मामले में कम नहीं है। पहली रैंक, दूसरी रैंक, तीसरी रैंक लड़कियां लेके आ रही हैं, तो लड़कियां कहाँ कम है। लड़के तो अपना पबजी खेलने में, लड़कियां ला, लड़के ला रहे हैं सीमा, लड़के ला रहे हैं सीमा पाकिस्तान से, और लड़कियां ला रही हैं रैंक, है ना। <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। इसमें तो भाई नहीं बताऊंगा, औसत निकाल देना, ये बीच में कहां से टपक गया ऐसा क्वेश्चन, सबको जोड़ के योग को संख्या से डिवाइड कर देना। बेटा इस क्वेश्चन का भी देखना, ये भी बीच में आ गया है, आने तो चाहिए थे शुरू में लेकिन आए हैं सबसे लास्ट में। तो आप लोग क्या करेंगे, औसत पूछा है, ये क्वेश्चन सारे पूछे गए हैं, पूछे हुए क्वेश्चन करा रहा हूं। तो अगर मैं आप लोगों से कहूं कि भैया ये औसत पूछ रहा है तो सबको जोड़ना, जितनी संख्याएं हैं उनसे डिवाइड कर देना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करिए फटाफट। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, फटाफट मुझे आंसर देंगे मेरे साथी, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। सर मैं भी पहले पबजी खेलती थी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नया व्यक्ति आने पर वजन बढ़ जाता है, नया व्यक्ति आने पर वजन बढ़ेगा भी, वजन बढ़ेगा भी और वजन घटेगा भी, टेंशन लेने का नहीं, टेंशन लेने का ना भी, टेंशन देने का, है ना। हाँ। <laughs> एक निश्चित क्रम में दी गई पांच संख्याओं का औसत जो है वो बत्तीस है। पांच संख्याओं का औसत कितना दिया है, बत्तीस दिया है, तो योग कितना हो जाएगा जी, तो आप कहेंगे जी एक सौ साठ हो जाएगा। पहली तीन संख्याओं का औसत जो है वो अट्ठाईस दिया हुआ है, तो अट्ठाईस तिया कितना हो जाएगा, पहली तीन संख्याओं का योग चौरासी हो जाएगा। अंतिम तीन संख्याओं का औसत जो है वो चौंतीस दिया हुआ है, चौंतीस तिया कितना हो जाएगा, एक सौ दो हो जाएगा। यदि आप छह संख्याओं को जोड़ते हैं तो एक सौ छियासी आ जाएगा। अब आप एक चीज समझो।
टोटल थी मेरे दोस्त पांच संख्याएं, शुरू की तीन बाद की तीन, इसका मतलब तीसरी संख्या को आपने दो बार काउंट कर लिया और दो बार काउंट कर लिया, इसीलिए 26 जो आया है वो योग फालतू आया है, यानी तीसरी संख्या जो रही होगी वो 26 रही होगी। तो उसने पहली दो संख्याओं का औसत आप लोगों से पूछा है, पहली दो संख्याओं का औसत क्या रहेगा। अच्छा एक बात बताओ, पहली तीन संख्याओं का औसत कितना था? पहली तीन संख्याओं का औसत 28 था, तो पहली तीन संख्याओं को जोड़ के कितना आ गया होगा? चौरासी आ गया होगा। अगर पहली तीन संख्याओं को जोड़ के चौरासी आ रहा है और उसमें से तीसरी संख्या को मैं घटा देता हूं तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे जी पहली दो संख्याओं को जोड़ के तो अट्ठावन आ रहा होगा। उसने पहली दो संख्याओं का ही औसत पूछा है तो दो से डिवाइड कर दो, तो पहली दो संख्याओं का औसत उनतीस आएगा। आप लोग छब्बीस ऑप्शन में ढूंढ रहे थे, पहले ये तो देख लेते क्वेश्चन ने पूछा क्या है, क्वेश्चन ने पूछा क्या है ये तो देख लेते, या फिर ऐसे ही फर्जी में बस आंसर आना चाहिए और वो ऑप्शन में दिखना चाहिए। मुझे तो ये बड़ा ताज्जुब है कि यहां एग्जामिनर को मैं बहुत दयालु किस्म का व्यक्ति समझूंगा कि उसने 26 जो है वो ऑप्शन में नहीं दिया है। बाई चांस मैं कहीं एग्जामिनर हो रहा होता तो मैं पहला ही ऑप्शन 26 रखता और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि 50 से 60 परसेंट जो है वो 26 ऑप्शन टिक करके आएंगे। ढूंढ रहे हैं बच्चे, कमेंट कर रहे हैं जी 26 तो ऑप्शन में नहीं है। भाई क्यों देगा वो 26 ऑप्शन में? उसने पूछा है क्या 26 के बारे में? अगर वो आपसे पूछता कि तीसरी संख्या क्या होगी तो तब वो 26 को देता ऑप्शन में। उसने तीसरी संख्या नहीं पूछा है, उसने ये पूछा है कि शुरू की दो संख्याओं का औसत क्या होगा। तो आपने तीनों संख्याओं का औसत पता है 28 है, तो मेरे दोस्त अगर 28 की गुणा तीन में करेंगे तो चौरासी हो जाएगा, यानी तीनों संख्याओं को जोड़ के चौरासी आ रहा है। अगर मैं उसमें से तीसरी संख्या घटा दूंगा तो दो संख्याओं का योग जो है वो अट्ठावन आ जाएगा, और अट्ठावन को दो से डिवाइड करूंगा तो उनतीस आएगा। ठीक है, चलिए question number next, question number 22, cricket खिलाड़ी का मैच जो है, क्रिकेट खिलाड़ियों का, ये नॉर्मल क्रिकेट खिलाड़ी वाला है, बेसिक क्वेश्चन वाला है। आप ये मत सोचना जी एक एक क्वेश्चन करा दिया, बस थोड़ी देर बाद जैसे ही तीस क्वेश्चन आएंगे टाइप वाइज क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे, है ना। जल्दी से मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त कि एक क्रिकेट खिलाड़ी का 20 मैचों का औसत रन दे रखा है। ये जनरल क्वेश्चन मैंने शुरू में उठाए हैं, ये इस वर्ड से मत जाना जी क्रिकेट वाले तो आपने करा दिए, नहीं, वो क्रिकेट वाले अलग हैं, ये तो जनरल क्वेश्चन है। 20 मैचों का औसत जो है वो 30 दिया हुआ है, तो योग कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? योग जो है वो 600 हो जाएगा, होगा या नहीं? यदि पहले 12 मैचों का औसत जो है वो 40 दिया हुआ है तो योग कितना हो जाएगा? आप कहेंगे 480 हो जाएगा।
अगर मैं आपसे कहूं कि 20 मैचों का योग 600 है, उनमें से 12 मैचों का योग 480 है, तो जब मैं घटाऊंगा तो वो जो बचे हुए मैच हैं कितने, आठ जो बचे हुए मैच हैं उनका योग 120 आएगा। तो उसने अंतिम आठ मैचों का औसत पूछा है, योग नहीं पूछना चाह रहा। तो योग को अगर आठ से डिवाइड कर दोगे तो औसत आ जाएगा, क्योंकि औसत कैसे निकलता है, सबका योग बटे संख्या जितनी हो, तो आठ से डिवाइड कर दोगे तो पंद्रह इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। छुटकू सा सवाल छुटकू से तरीके से हमने सॉल्व कर दिया। फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर तेईस, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। सर आप एग्जामिनर होते तो सारा परिणाम वैसे फंस जाता, वो तो अब भी फंसेगा, एग्जामिनर हो या मत हो वो तो अब भी फंसने वाला है, ठीक है। आप टेंशन लेना नहीं भाई, मैथ की तरफ से टेंशन लेने नहीं दूंगा। अभी तो मैं जो है गेयर बदलूंगा। अभी आप थोड़ा सा देखिए, अभी पंद्रह तक आप लोगों का ना पूरा नींव तैयार करने की कोशिश कर रहा हूं। जब मैं अपने फुल फॉर्म में आऊंगा ना तो आप लोगों को भी फुल फॉर्म में आना पड़ेगा। गेयर बदलेंगे दोनों, एक समय पर गेयर बदलेंगे, और दोस्त जिस दिन गेयर बदलेंगे ना उस दिन किसी के हाथ नहीं आएंगे, किसी के हाथ नहीं आएंगे। अंजू की तरह पाकिस्तान नहीं जाएंगे, लेकिन किसी के हाथ भी आने वाली नहीं है, ठीक है। हम लोग सिलेक्शन पे ही जाके रुकने वाले हैं। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। गजब का माहौल चल रहा है भाई, देश में गजब का माहौल चल रहा है, मीडिया वालों ने आतंक काटा हुआ है। दो न्यूज बनी हुई है, लगातार दो न्यूज बनी हुई है, ट्रेंडिंग में चल रही है भाई साहब, पूछो ही मत। दाएं बाएं की चीजें नहीं दिखाएंगे, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। न्यूज वालों को तो ऐसा पॉइंट चाहिए, न्यूज वाले तो हो सकता है तीसरे चौथे महीने व्रत वगैरह भी रखते हो जी, ऐसे काम होते रहने चाहिए जिससे कि हमारी जो टीआरपी है वो बढ़ती रहे और हमें कोई ऐसा टॉपिक मिलता रहे जिससे हमारी टीआरपी जो है वो पीक पे पहुंच जाए। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन कहना चाह रहा है एक संस्थान में तीस छात्रों के एक बैच ने बुद्धि परीक्षण लिया, बुद्धि परीक्षण लिया। तीस छात्रों के एक बैच का, तीस छात्रों के एक बैच ने बुद्धि परीक्षण लिया, उनमें से बीस ने औसतन पिछहत्तर अंक प्राप्त किए। भाई बीस ने कितने अंक प्राप्त किए हैं? पिछहत्तर प्राप्त किए हैं। अगर अन्य दस भी पिछहत्तर अंक प्राप्त कर लेते तो औसत जो है वो पिछहत्तर ही हो जाता, ठीक है। शेष छात्रों ने औसतन सतासी अंक प्राप्त किए, तो छात्रों के पूरे बैच का औसतन, क्या फील आ रही है कि एलिगेशन लगा दे? क्या फील आ रही है? जब तक एलिगेशन नाम का चैप्टर आएगा तब तक तो मैं एलिगेशन जो है, तब तक तो मैं एलिगेशन जो है वो आप लोगों को सिखा दूंगा कि एलिगेशन की फील किस क्वेश्चन से आ रही है, एलिगेशन की महक कौन से क्वेश्चन से आती है, वो महक लेनी जो है वो सिखा दूंगा बेटा आप लोगों को, ठीक है। बहुत शानदार। अगर आपसे ये कहूं कि भैया बीस छात्रों ने औसतन कितने अंक प्राप्त किए हैं, तो आप कहेंगे पिछहत्तर अंक प्राप्त किए हैं बीस छात्रों ने, और शेष छात्रों ने औसतन कितने अंक प्राप्त किए हैं? सतासी ने किए हैं।
बीस छात्र यहां थे, शेष छात्र यहां हैं, क्या दोनों को मिला के टोटल छात्र हो गए? और टोटल छात्रों ने कितने अंक प्राप्त किए हैं? शेष छात्रों ने, छात्रों के पूरे बैच का औसत स्कोर यानी टोटल का स्कोर पूछ रहा है, यानी ये वाली वैल्यू पूछ रहा है। ठीक है भैया, अब यहां देखिए, यहां संख्या लिखी जानी है। जिन्होंने पिछहत्तर अंक प्राप्त किए हैं वो कितने बच्चे थे? तो आपने कहा कि 20 ने पिछहत्तर अंक प्राप्त किए हैं। टोटल कितने बच्चे थे? 30 थे। तो 10 ने कितने अंक प्राप्त किए होंगे? सतासी अंक प्राप्त किए होंगे। रेशो निकाल लो मेरे दोस्त, दो एक का रेशो आएगा। पिछहत्तर दूनी कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ हो जाएगा। सतासी एकम कितना हो जाएगा? सतासी हो जाएगा। और दो और एक कितना हो जाएगा? तीन से डिवाइड कर देना, आंसर आप लोगों के सामने आ जाएगा। ठीक है, बहुत शानदार। अब देखिए यहां से समझिए, सात ये हो जाएगा, आठ पांच तेरह को तीन हासिल एक, क्या ये दो सौ सैंतीस होने वाला है? तो आप कहेंगे बिल्कुल होने वाला है। तो तीन से काटिए, तीन सत्ते इक्कीस होगा, तीन नाम सत्ताईस होगा। आधे लोग पढ़ भी नहीं पाएंगे कि ये लिखा हुआ क्या है, आधे लोग पढ़े नहीं पाएंगे। ये जो तीन चीजें हैं ना, 69, 79 और 89, भाई साहब ये दोनों चीजें ना तो आतंक मचाई हुई हैं, ये दोनों चीजें आतंक मचाई हुई हैं। इन्हें समझिए अंजू और इन्हें समझिए सीमा, है ना। जैसे सीमा और अंजू ने आतंक मचाया हुआ है, ठीक उसी तरह उनासी और नवासी वर्षों से आतंक मचाती आ रही हैं। इसमें बहुत सारा बच्चा जो है वो कंफ्यूजन मतलब क्रिएट कर लेता है अपने अंदर। उनासी क्या है, नवासी क्या है। पूछोगे नवासी लिखेगा उनासी, बोलोगे उनासी कहेगा नवासी, है ना। तो ये होता है उनासी और ये क्या होता है नवासी, है ना। नवा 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 वाला नवासी और उना वाला उनासी, ये उनासी। तो आंसर कितना आएगा मेरे दोस्त? आंसर जो आएगा उनासी आएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। सर दस कहां से आया? बेटा बुद्धि परीक्षण कितनों ने दिया है? तीस ने दिया है। अगर मैं पूछूं फॉर्म कितनों ने भरा है, परीक्षा कितनों ने दी है, तो आप कहोगे जी बीस लाख ने दी है। पास कितने हुए हैं? आप कहोगे जी एक लाख हुए हैं। फेल कितने हो गए? तो आप कहोगे उन्नीस लाख हो गए। और मैं आपसे पूछूं भैया ये उन्नीस लाख कहां से आया, तो आप कहोगे यार बिल्कुल ही हद कर दी मास्टर ने। तो ऐसी ही हद जो है दोस्त आप लोगों ने कर दी है। अगर बीस लोगों के औसत पिछहत्तर आया है, टोटल तीस लोग है, तो मेरे दोस्त दस ही तो बचे होंगे, है ना। क्वेश्चन नंबर चौबीस, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, फटाफट मुझे बताइए मेरे साथी, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। <laughs> दस परीक्षण का औसत जो है वो इक्कीस है। भाई साहब हम आगे तब बढ़ेंगे जब लिख लेंगे बात को। औसत इक्कीस दिया है तो उन दस संख्याओं का योग जो रहेगा वो दो सौ दस रहेगा। ठीक है भाई, एक नया ग्यारहवां परीक्षण शामिल किए जाने पर नए औसत में एक की कमी आ जाती है, यानी जब एक शामिल कर लेते हैं तो टोटल ग्यारह परीक्षण हो गए। अब औसत में एक की कमी आ जाती है, यानी औसत अब 21 ना रह के 20 रह गया होगा, तो अब योग कितना आ गया होगा, 220 आ गया होगा। तो 10 संख्याओं का योग 210 था और 11 संख्याओं का योग 220 है, तो बेटा वो 11वीं संख्या कितनी होगी, इसमें से इसे घटा दो, वो जो ऐड करी है ना संख्या वो आपके पास 10 आ जाएगी। तो 11वीं संख्या पूछी है, बच्चों वाला सवाल है पर करना जरूरी था। हाँ, ये क्वेश्चन ना छोटा एग्जाम हो बड़ा एग्जाम हो, छोटा एग्जाम हो, कांस्टेबल का हो, सीजीएल प्री का हो, सीजीएल मेंस का हो, सीपीओ का हो, ये क्वेश्चन मतलब आप लोगों को देखने को मिल जाएगा जब भी आप प्रीवियस ईयर उठाओगे, हेड कांस्टेबल, मिनिस्टर, कैसा भी कैसा भी एग्जाम हो, तो ये क्वेश्चन जो है वो आप लोगों को देखने को दोस्त मिल जाएगा। तो हमें पहले तो सबसे पहले पता होनी चाहिए एक से सौ तक की अभाज्य संख्या। गेयर कब बदलोगे? गेयर बदला जाएगा एक सितंबर में। एक सितंबर हमारा गेयर बदलने का समय होगा दोस्त। हम आप यकीन नहीं मानोगे, वो तैयारी आप लोग मैथ में करके जाओगे। जितने भी लोग बरकरार बने हुए हैं, शुरू से बने हुए हैं, जिन्होंने टाइम दिया है, अब जो एक सितंबर को ही जुड़ेंगे वो वो हाथ नहीं आएंगे, मतलब उनके हाथ आने वाले हम लोग नहीं है, ठीक है। लेकिन जो लोग शुरुआत से बने हुए हैं, यकीन मानना कि आप लोग अद्भुत हो, आप लोग उनसे स्पेशल हो जो एक सितंबर को जुड़ने वाले हैं। और एक सितंबर में भी बल्क में बच्चा जुड़ेगा, ये बात भी आप लोग जानते हो। तो आप उनसे बहुत अलग हो, पहले ही आप सब कुछ कर चुके हो। एक सितंबर से तो हम धुआं उड़ा रहे होंगे केवल और केवल नए नए प्रैक्टिस सेट में, नए नए क्वेश्चंस में, चाहे क्वेश्चंस किससे भी पूछा जाए बेटा, वो एग्जामिनर अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है, हम उस पर काम कर रहे होंगे। तो मैथ और हमसे छुट जाए मंजूर ही नहीं है, पंद्रह से पंद्रह बटे पंद्रह से कुछ भी कम दोस्त हम लोगों को मंजूर नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को अभाज्य संख्याओं को थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए। तो मैं एक बार फिर रिकॉल कर देता हूं मेरे दोस्त, दो तीन मेरे साथ साथ बोलेंगे, मुझसे आगे आगे, मेरे साथ साथ नहीं, मुझसे आगे आगे बोलेंगे, मन ही मन में बोलेंगे। दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, तेज तेज बोलेंगे, मुझसे भी तेज बोलेंगे। तेईस होता है, उनतीस होगा, इकतीस होगा, सैंतीस होगा, इकतालीस होगा, तैतालीस होगा, सैतालीस होगा, तिरपन होगा, उनसठ होगा, इकसठ होगा, सड़सठ होगा, इकहत्तर होगा, तिहत्तर होगा, उनासी होगा, तिरासी होगा, नवासी होगा, सत्तानवे होगा। क्या इससे भी अलग कोई होगा?
क्या इससे भी अलग दोस्त कोई होगा? तो आप कहेंगे जी इससे अलग होना तो नहीं चाहिए। देख लेना एक से सौ तक अभाज्य संख्याओं की संख्या पच्चीस होती है। ठीक है भाई, देखिए थोड़ा सा ध्यान से। उसने कहा है सत्तर और नब्बे के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा। सत्तर और नब्बे के बीच, यानी इन दोनों को यहां से यहां तक जोड़ना है। नौ और तीन बारह, बारह और नौ इक्कीस होता है, इक्कीस और तीन चौबीस और एक पच्चीस को पांच हासिल दो, आठ दो दस और आठ अठारह, सात पच्चीस और सात बत्तीस और सात उनतालीस हो जाएगा। टोटल संख्या है कितनी? पांच है, पांच से डिवाइड करेंगे तो मेरे दोस्त फिर से आंसर आ चुका है उनासी होगा, फिर से आंसर आ चुका है उनासी होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक हो जाएगा? Option number C is the correct answer. ठीक है, बहुत शानदार। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या कहता है दोस्त? <laughs> जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। आलू होगा, बैंगन होगा, करेला होगा, गाजर होगा, सब्जी वाले ही बनोगे क्या? अभी कुलदीप ठाकुर। चलिए, आप कितना इंटरेस्ट लेते हो, हैं? कितना इंटरेस्ट लेते हो जब सीमा की बात आती है, जब अंजू की बात आती है, जब ज्योति मौर्य की बात आती है। आधे लिख रहे हैं एसडीएम की कहानी लिख रहे हैं। अरे भैया क्यों इतना इंटरेस्ट ले रहे हो, हैं? पढ़ना है हमें, वो तो एक मजाक की चीजें हैं, आप लोगों बोर ना हो, चीजें आप लोगों की पकड़ में आसानी से आ जाए, मजाक के रूप में ही आ जाए, है ना। बहुत कम देखने को मिलता है मेरा ये रूप। <laughs> चलिए बताइए मुझे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। पंद्रह संख्याओं की औसत संख्या तीस है जबकि तेरह संख्याओं का औसत बत्तीस है। यदि शेष दो संख्या समान है तो उन दोनों में से प्रत्येक संख्या क्या है वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है। अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि पंद्रह संख्याओं का औसत जो है वो कितना दिया है तो आप कहेंगे तीस है, तो उनका योग कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? साढ़े चार सौ हो जाएगा, होगा या नहीं? जबकि तेरह संख्याओं का औसत जो है वो बत्तीस है, तेरह संख्याओं का औसत जो है वो बत्तीस है, तो योग कितना हो जाएगा? तेरह दूनी छब्बीस को छह हासिल दो, तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस और दो इकतालीस हो जाएगा, चार सौ सोलह हो जाएगा। तो अगर मैं आपसे पूछूं पंद्रह को जोड़ के साढ़े चार सौ आ रहा था और तेरह को जोड़ के चार सौ सोलह आ रहा है, तो बच कितना गया होगा? आपने कहा चार सौ पचास में से चार सौ सोलह जाएगा तो चौंतीस बचेगा। यानी जो वो दो संख्याएं बची हैं जो कि समान हैं, समान है, उन दोनों को जोड़ के चौंतीस आएगा। तो एक संख्या कितनी आ जाएगी? एक संख्या मेरे दोस्त सत्रह रहेगी। तो दोनों में से प्रत्येक संख्या पूछ रहा है तो आप कहेंगे सत्रह इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
मैंने क्या सोचा है भाई, सोचता तो बहुत हूं तुम लोगों के लिए, सोचता तो बहुत हूं तुम लोगों के लिए। मैंने सोचा है अब डेली के लास्ट में, जैसे नौ बजे तक हम लोगों की क्लास हो जाया करेगी, लास्ट के सात आठ दस मिनट जो है वो आप लोगों को कुछ अद्भुत बातें पॉइंट लिखवा के लाया करूंगा। वो कैलकुलेशन के भी पॉइंट हो सकते हैं, कैलकुलेशन के भी पॉइंट हो सकते हैं, वो आप लोगों के मैथ के फैक्ट्स भी हो सकते हैं। फैक्ट्स कैसे? जैसे किसी भी संख्या के बारे में हम लोगों को जानना, जैसे अगर मैं दो के बारे में ही जानने की कोशिश करूं तो दो एकमात्र इवन नंबर है जो प्राइम नंबर भी है। दो एकमात्र, ओनली एंड ओनली वन, एकमात्र प्राइम नंबर, एकमात्र इवन नंबर है जो प्राइम नंबर भी है, वरना सभी प्राइम नंबर जो होते हैं वो ओड नंबर होते हैं। तो ऐसे ही अलग अलग नंबर्स के बारे में हम लोग देखते चलेंगे। तो सात आठ दस मिनट जो है वो हम लोग प्रैक्टिकली चीजें अपना जो आ, मतलब इंक्रीज करेंगे, प्रैक्टिकली नॉलेज जो है वो इंक्रीज करेंगे। वो कैलकुलेशन के भी रूप में हो सकती है, भाई कैसे कैलकुलेशन को सॉल्व करना है, वो कोई सा एक ऐसा मेथड भी हो सकता है जो जनरली हर चैप्टर में लग रहा होता है, जैसे एलिगेशन नाम का भी हो सकता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन नाम का भी हो सकता है, तो वो एक मेथड भी हो सकता है। मतलब इस चीज से थोड़ा सा अलग जो है हम सात आठ मिनट जो है उस चीज पर दे रहे होंगे, है ना। उस चीज पर काम करता हूं मैं, कोशिश करूंगा बहुत जल्दी उसे लाने की, कल से नहीं, क्योंकि अगर मैंने कल से बोल दिया तो बहुत सारे यहां ऐसे हैं जो उसी की मांग करेंगे, ठीक है। एक दो दिन में लाने वाला हूं उस चीज को भी। अट्ठाईसवां सत्ताईसवां क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई। पेन चलाना, ये पेन रुकना नहीं चाहिए, जिस स्पीड से कमेंट चल रहे हैं उस स्पीड से दोस्त आप लोगों का पेन चलना चाहिए, ठीक है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। चलिए मैं आपसे पूछूं भाई सबसे छोटी विषम भाज्य संख्या क्या कौन सी है, तो तीस परसेंट लोगों को नहीं पता होगा, तीस परसेंट लोगों को नहीं पता होगा। भाज्य संख्या की बात आती है तो वो चार बोलते हैं, भाज्य संख्या की बात आती है चार बोलते हैं, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि मैंने भाज्य संख्या के साथ साथ विषम भाज्य संख्या पूछा है, ओड कंपोजिट नंबर पूछा है, तो वो नौ होती है। तो ये सारे जो फैक्ट्स हैं जो हम लोगों को पता होने चाहिए वो हम लोग बात कर रहे होंगे, है ना। जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। पांच संख्याओं का औसत तीस है, यदि एक संख्या को बाहर रखा जाता है तो औसत इकतीस हो जाता है। भाई साहब ऐसे भी क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। पांच संख्याओं का औसत कितना है तो आप तीस कहेंगे, उनका योग कितना आ जाएगा तो डेढ़ सौ आ जाएगा। जब एक संख्या को बाहर रखा जाता है तो संख्या चार रह जाती है, तो औसत इकतीस हो जाता है। तो इकतीस चौक कितने हो जाएंगे, एक सौ चौबीस हो जाएंगे। याद रखना पांच संख्याओं को जोड़ के डेढ़ सौ आ रहा है और चार संख्याओं को जोड़ के एक सौ 124, तो जिसको बाहर रखा गया होगा वो 26 होगी। 150 में से 124 घटा दो तो जिसको बाहर रखा गया होगा दोस्त वो कौन सी संख्या होगी, वो 26 हो जाएगी। ठीक है, फटाफट देखिए क्या है क्वेश्चन। ये सीजीएल में 19 अप्रैल 2022 में आप लोगों से पूछा है। अभी मैं आप लोगों को दिखा के जाऊंगा कि मैंने टाइप वाइज चीजें कैसे अरेंज की हुई हैं, कौन कौन से क्वेश्चंस रखे हुए हैं। तो आज दो क्लास में आप लोगों का बेसिक पूरा खत्म हो चुका है, कल उन टाइप वाइज को करा दूंगा और परसों बैटिंग बॉलिंग वाले क्वेश्चन बच जाएंगे। परसों ये चैप्टर द एंड हो जाएगा, दी एंड हो जाएगा बच्चे। परसों चार क्लास में एवरेज रफू चक्कर हम लोगों का हो जाएगा, है ना। बेस मुझे लग रहा है कि अब आप लोग तैयार हो चुके हैं उस हालत में जहां मैं आप लोगों को क्वेश्चंस का लेवल जो है वो थोड़ा सा बड़ा करके दिखा सकूं। तीन संख्याओं का औसत 15 है, योग 45 आएगा। दूसरी और तीसरी संख्या का औसत 12.5 है, उन दोनों का योग 25 आएगा। पहला नंबर 45 में से 25 जाएगा, 20 आ जाएगा। होमवर्क आप लोगों के लिए है, करके जरूर देखना है। चौबीसवां क्वेश्चन, प्रथम छह अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा, सीजीएल में ही पूछा है, करके जरूर देखना मेरे दोस्त। कमेंट बॉक्स में विद क्वेश्चन आंसर लिखना कि 29वें का सी होगा, 29वें का बी होगा, 29वें का ए होगा। मुझे लगेगा कि आपने कॉपी पर पेन चलाया है। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए फटाफट, 30 क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन नंबर 30 क्या कहना चाह रहा है मेरे दोस्त, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन ने कहा है तीन धनात्मक संख्याएं का रेशो ये दिया हुआ है, तीन धनात्मक संख्याओं का रेशो ये दिया हुआ है, उनके वर्गों का योग। भाई थोड़ा सा समझना यहां, ये बहुत बेसिक चीज है जो आप लोगों की रेशो में भी यूज होती है। अगर मैं आप लोगों से ये कहूं, अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि पहली संख्या दो ए मान लूं, दूसरी संख्या तीन ए मान लेता हूं, रेशो अगर ये दिया है, और तीसरी संख्या मैं चार ए मान लेता हूं, कोई दिक्कत? तो आप कहेंगे जी इसमें क्या दिक्कत है। उनके वर्गों का योग, तो इसका वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा, चार ए स्क्वायर हो जाएगा, उसका वर्ग करेंगे तीन ए का स्क्वायर का नौ ए स्क्वायर हो जाएगा, और चार ए का स्क्वायर करेंगे तो बेटा सोलह ए स्क्वायर हो जाएगा। इनके वर्गों का योग जो है वो तेईस सौ उनचास आप लोगों को दिया हुआ है। तो नौ और चार तेरह और सोलह कितना हो जाएगा, उनतीस ए स्क्वायर हो जाएगा, और उनतीस ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी दी हुई है, तेईस सौ उनचास आप लोगों को दी हुई। काटा पीटी मचाइए, उनतीस से काटिए, कितनी बार कटेगा भाई, उनतीस से कटेगा लगभग नौ, नौ ना इक्यासी को एक हासिल, हाँ आठ बार, आठ बार कट सकता है। उनतीस अट्ठे कितना हो जाएगा, नौ अट्ठे बहत्तर को दो हासिल सात, आठ दूनी सोलह, सोलह और सात कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा।
तो 234 में से 32 जाएगा तो दो बचेगा, 29 हो जाएगा और ये एक बार कट जाएगा, ठीक है। ए स्क्वायर की वैल्यू इक्यासी आ चुकी है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 9 हो जाएगी। अब उसने पूछा क्या है, पहली दो संख्याओं का औसत क्या होगा, तो पहली संख्या 9 दूनी 18 हो जाएगी। भाई ए की वैल्यू तो 9 आई है और यहां ए की वैल्यू 9 पुट करेंगे, 9 दूनी 18, पहली संख्या 18 होगी, दूसरी संख्या 9 तिया 27 होगी। इन दोनों के योग को 2 से डिवाइड कर देंगे क्योंकि औसत पूछना चाह रहा है। तो आप कहेंगे 27 और 18 45 होता है और 45 को 2 से डिवाइड करेंगे तो साढ़े बाईस आएगा। कितना आ जाएगा मेरे दोस्त, साढ़े बाईस इस क्वेश्चन का जवाब होगा। Option number D is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 बिल्कुल ऐसा ही है, तीनों का वर्गों का योग पूछना चाह रहा है। तो मेरे दोस्त एमटीएस में पूछा गया है, एचडब्ल्यू आप लोगों के लिए है, है ना। आप एक चीज देखिए कि एमटीएस में जो चीज 2021 में पूछ ली है, सीजीएल में वो चीज 2022 में पूछी है। एमटीएस में जो चीज जो है 2021 में पूछी है तो सीजीएल में वो चीज 2022 में पूछी है। तो क्वेश्चन तो कहीं का कहीं भी रिपीट हो सकता है, किसी भी एग्जाम का किसी भी एग्जाम में रिपीट हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 32 एक बार पढ़िए दोस्त, बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिए, बढ़िया क्वेश्चन है। एमटीएस 6 अक्टूबर 2021 में आप लोगों से पूछा गया है, 6 अक्टूबर 2021 में आप लोगों से पूछा गया है। फटाफट बताइए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। लाइक का कहना ही छोड़ दिया मैंने, लाइक का कहना ही आप लोगों से छोड़ दिया है, मर्जी आपकी है, करना है कर दीजिए, नहीं करना है तो उसमें भी मैं खुश हूं, है ना। बस आप लोग चीजें सीख लीजिए। एक परीक्षण में एक परीक्षण में ए, बी और सी का औसत स्कोर, भाई एक परीक्षण है उसमें इन तीनों का औसत स्कोर कितना दिया हुआ है, 78 दिया हुआ है। तो इन तीनों के औसत में अगर संख्या की गुणा कर देंगे तो योग आ जाएगा। आठ तिया चौबीस को चार हासिल लगे दो, सात तिया इक्कीस और दो तेईस हो जाए, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। सी, डी और ई का औसत वजन जो है, सी, डी और ई का औसत वजन जो है वो बावन दिया हुआ है, तो इन तीनों का योग कितना आ जाएगा, एक सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है। ई और एफ का औसत स्कोर जो है, ई और एफ का औसत स्कोर जो है वो 48 दिया हुआ है, तो इन दोनों का योग कितना आ जाएगा, छियानवे आ जाएगा, ठीक है भाई। आगे बढ़े क्या, उसने कहा ई और सी का औसत स्कोर 60 दिया हुआ है, ई और सी का औसत स्कोर 60 दिया हुआ है और इनका योग कितना आ जाएगा, 120 आ जाएगा, ठीक है। उसने A B C D E F का औसत स्कोर पूछा है, A B C D E F का औसत स्कोर पूछा है मेरे दोस्त, तो ये आपको निकालना है, कितने लोग हैं ये आपसे वैल्यू पूछना चाह रहा है और यही आज आप लोगों के लिए होमवर्क का टास्क है।
यही आप लोगों के लिए आज होमवर्क का टास्क है कि आप लोग इसका जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि इसका जवाब क्या हो जाएगा। सारी चीजें मैंने आप लोगों के सामने बोर्ड पे लिख दी हैं, शायद सारी चीजों को जोड़ने से आप लोगों का आंसर आ जाएगा मेरे दोस्त। तो एक बार इसका जवाब जो है वो आप लोग ई और सी की वैल्यू उठा के 120 है, 120 यहां रख देंगे, डी की वैल्यू आ जाएगी, डी को यहां जोड़ देंगे, ई और एफ इसको जोड़ देंगे तो A B C D E F आ जाएगा, है ना। बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, चीजें आपके सामने होंगी। एक ये क्वेश्चन है और होमवर्क का बेटा इसका मुझे सोच के जरूर बताना है। दो क्वेश्चन दिए मैंने होमवर्क में, एक तो मैंने ये दिया है इकतीसवां क्वेश्चन, एक मैंने दिया है आप लोगों को उनतीसवां क्वेश्चन। उनतीस क्वेश्चन है, इकतीस क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन मैंने दिया है बीच से आप लोगों को बत्तीसवां और एक लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए तैतीसवां रहने वाला है। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर जरूर कीजिएगा। कल से जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला था कि कल से हम लोग क्या करने वाले हैं, कल से बेटा हम लोग ये करने वाले हैं। अगर मैं बात करूं तो कुछ इस टाइप की सीट जो है नौ के प्रारंभिक 20 गुणजों का औसत Delhi police head constable ministerial में पूछा है। यहां से देखिए पांच ये टाइप वाइज है। दस क्रमागत विषम संख्याओं का औसत जीडी कांस्टेबल में पूछा है और ये जीडी के क्वेश्चन है। कुछ आगे दिल्ली पुलिस के क्वेश्चन होंगे। ये जैसे दिल्ली पुलिस एसआई का क्वेश्चन है मेरे दोस्त, दिल्ली पुलिस एग्जीक्यूटिव का क्वेश्चन दिखाता हूं। कांस्टेबल, ये रहा दिल्ली पुलिस एग्जीक्यूटिव, ये रहा दिल्ली पुलिस एसआई। तो सारे क्वेश्चन है दिल्ली पुलिस एग्जीक्यूटिव, सारे टाइप वाइज चीजें जो है वो अरेंज है। तो कल का जो माल मसाला आप लोगों को मिलने वाला है वो बड़ा ही शानदार माल मसाला जो है वो मिलने वाला है। तो सुबह मिलते हैं दोस्त, सुबह आठ बजे एक बेहतरीन क्लास के साथ। ओके, टाटा बाय बाय, मिलते हैं। शानदार तरीके से पढ़ते रहिए दोस्त, मन में बस टारगेट को बना के रखिए और मन लगा के पढ़ाई करते रहिए। ठीक है दोस्त, टाटा बाय बाय।